हेलो गाइस, मैं हूं साहिल और आप देख रहे हैं NEET NCERT PCB. और इस वीडियो में हम क्विक रिवीजन करेंगे breathing and exchange of gases की। इसमें मैंने दो हाइलाइटर का यूज़ किया है, येलो और ब्लू। येलो से मैंने उन चीज़ों को हाईलाइट किया जो पिछले दस सालों में पूछी गई है नीट में, और ब्लू से मैंने उन चीज़ों को हाईलाइट किया जो आने वाले सालों में पूछी जा सकती हैं। तो Breathing क्या होता है? Exchange of oxygen and carbon dioxide with atmosphere, इसे हम रेस्पिरेशन भी बोलते हैं। रेस्पिरेशन और रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स होते हैं lower invertebrate like sponges, coelenterate and flatworm. ये एक्सचेंज करते हैं ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का सिंपल डिफ्यूजन के जरिए अपने बॉडी सरफेस से। अर्थवॉर्म रेस्पिरेशन करता है मॉइस्ट क्यूटिकल्स से, और इंसेक्ट करते हैं नेटवर्क ऑफ ट्यूब जिसे हम ट्रैकियल ट्यूब भी बोलते हैं। गिल्स होते हैं, ब्रेक ब्रैंकियल रेस्पिरेशन होता है गिल्स में, जो कि एक्वेटिक ऑर्थोपोड और मोलस्कस करते हैं। लंग्स के अंदर पल्मोनरी रेस्पिरेशन होता है जो कि टेरेस्ट्रियल एनिमल होते हैं। Vertebrate fishes use gills, gills से रेस्पिरेशन करती हैं। Amphibians, reptile, bird and mammals respire करते हैं लंग्स से। और फ्रॉग में एक्सेप्शन है, एम्फीबियंस है ये फ्रॉग, और ये रेस्पायर करता है मॉइस्ट स्किन से और लंग्स से भी। ध्यान रखिएगा, ये नीट में पूछा जा सकता है। ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या होता है? ये पेयर ऑफ एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल होती है, ओपनिंग होती है जैसे कि नोज। फिर ये जो नोज होती है वो नेसल चैम्बर में ओपन होती है, और नेसल चैम्बर ओपन होता है फेरेंक्स में, जो कि कॉमन पासेज होता है फूड और एयर का। जो फेरेंक्स होता है वो ओपन होता है लैरेंक्स रीजन में, और लैरेंक्स होता है ट्रैकिया में। ध्यान दीजिएगा, पहले नेसल चैम्बर, फिर उसके बाद फेरेंक्स, फिर उसके बाद लैरेंक्स, और लैरेंक्स से ट्रैकिया। लैरेंक्स क्या होता है? एक कार्टिलेजिनस बॉक्स होता है जो कि हेल्प करता है साउंड प्रोडक्शन में, और इसे हम साउंड बॉक्स भी कहते हैं। जब हम खाना खाते हैं तो ग्लोटिस होता है जो कि कवर हो जाता है एक थिन इलास्टिक कार्टिलेजिनस फ्लैप के जरिए, जिसे हम एपिग्लोटिस बोलते हैं। और एपिग्लोटिस जो होता है वो प्रिवेंट करता है एंट्री ऑफ फूड को लैरेंक्स में, जो कि विंड पाइप होती है, उसमें फूड एंट्री को प्रिवेंट करता है। ट्रैकिया क्या है? एक स्ट्रेट ट्यूब है और ये मिड थोरेसिक कैविटी तक बढ़ी हुई होती है, और ये डिवाइड करती है दो पार्ट में फिफ्थ थोरेसिक वर्टिब्रा पर।
लेफ्ट और राइट प्राइमरी ब्रोंकाई में ये डिवाइड हो जाती है फिफ्थ थोरेसिक वर्टिब्रा। ये नीट में पूछा गया है, ध्यान रखिएगा इस बात को। जो ब्रोंकाई होती है वो फिर डिवीजन करती है सेकेंडरी और टर्सरी ब्रोंकाई में, और एंड ब्रोंकाइल्स में भी वो डिवाइड करती है एंड तक। जो ट्रैकिया होती है, जो primary secondary and tertiary bronchi होती है, और जो इनिशियल ब्रोंकाइल वो सपोर्ट करती है इन इन कार्टिलेज इनकम्प्लीट कार्टिलेजस रिंग से। जो कि प्राइमरी सेकेंडरी और टर्सरी ब्रोंकाई होती है वो सपोर्टेड बाय होती है इनकम्प्लीट कार्टिलेजस रिंग्स पे। ये आप रिंग देख रहे होंगे ट्रैकिया पर, तो ये सपोर्ट करती है इनको, इन्हें हम कार्टिलेजस रिंग बोलते हैं। जो कि टर्मिनल टर्मिनल होता है ब्रोंकियोल्स का, वो राइज करता है एक numbers of very thin irregular walled and vascularized bags like structure called alveoli. Alveoli क्या होता है? एक बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है और ये एंड पर होता है ब्रोंकियोल्स पर। Branching network of bronchi and bronchioles and alveoli comprise the lungs. Lungs को बनाते हैं ये इनके नेटवर्क। फिर जो टू लंग्स होते हैं वो कवर होते हैं एक डबल लेयर प्लूरा से, और इस प्लूरा के अंदर होता है प्लूरल फ्लूइड। फिर यहाँ पर दे रखा है जो कंडक्टिंग हमारे जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होते हैं उसमें दो पार्ट होते हैं, कंडक्टिंग सिस्टम और exchange part of O two and C R two. तो कंडक्टिंग पार्ट कौन कौन से होते हैं? ट्रैकिया हो गया, नोज हो गई, ब्रोंकाई हो गई और ब्रोंकियोल्स हो गए। और एक्सचेंज पार्ट कौन सा हो गया? एल्वोलाई हो गया। तो कंडक्टिंग पार्ट ट्रांसपोर्ट करता है एटमॉस्फेरिक एयर को एल्वोलाई तक, और ये क्लियर कर देता है इसे फ्रॉम फॉरेन पार्टिकल, ह्यूमिफाइड कर देता है और bring air to body temperature. उस एयर का जो टेम्परेचर होता है उसे बॉडी टेम्परेचर के लेवल में लाता है कंडक्टिंग पार्ट। एक्सचेंज पार्ट पर क्या होता है कि actual site of diffusion of O two and C O two between blood and atmosphere. तो यहाँ पर रेस्पिरेटरी में जो स्टेप इन्वॉल्व होते हैं वो दे रखे हैं। पहला है Breathing और pulmonary ventilation by which atmospheric air is drawn in and CO2 rich alveolar air is reached out. Breathing क्या होता है कि O2 और CO2 का एक्सचेंज होता है एल्वोलर एल्वोलाई में। Diffusion of gases O2 and CO2, transport of gases by blood, diffusion of O2 and CO2 between tissue and blood.
फिर होता है utilization of O two by the cell for catabolic reaction and resultant result to C O two. फिर मैकेनिज्म ऑफ Breathing क्या होता है? इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन। इंस्पिरेशन क्या होता है? एटमॉस्फेरिक एयर है वो लंग्स के अंदर खींच ली जाती है। एक्सपिरेशन क्या होता है? जो एल्वियोलर, एल्वियोलर एयर है वो रिलीज कर देते हैं एटमॉस्फेयर में। इंस्पिरेशन कब होता है? जब intra pulmonary pressure is less than atmospheric pressure. जो लंग्स के अंदर प्रेशर होता है वो नेगेटिव होता है in respect to atmospheric pressure. Expiration कब होता है? जब इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर हाई होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से। यहाँ पर डायग्राम, डायफ्राम होती है और specialised set of muscles, external and internal intercostal between the ribs, ये मसल्स होती हैं। एक्सटर्नल एंड इंटरनल इंटरकॉस्टल ये मसल्स हैं और ये डायफ्राम है जो इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन में हेल्प करता है। जब डायफ्राम और एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन होता है तो इंस्पिरेशन होता है, और ये इंस्पिरेशन कॉन्ट्रैक्शन होता है तो जो वॉल्यूम होता है लंग्स का वो इंक्रीज हो जाता है, जिससे जो इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर है वो लेस देन एटमॉस्फेरिक हो जाता है। जब ये डायफ्राम और इंटरकॉस्टल मसल्स होती हैं ये रिलैक्स करती हैं तो एक्सपिरेशन हो जाता है, वॉल्यूम होता है वो डिक्रीज कर जाता है और जो प्रेशर हो जाता है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से हाई होता है, इसलिए एक्सपिरेशन होता है। जो अंदर की एयर है वो रिलीज हो जाती, रिलीज हो जाती है एटमॉस्फेयर में। फिर यहाँ पर ये कैपेसिटी और वॉल्यूम दे रखी है। टाइडल वॉल्यूम होता है एयर इंस्पायर और expire during a normal respiration, इसकी वैल्यू है फिफ्टी एम एल। और ये जो हेल्दी मैन होता है वो इंस्पायर और एक्सपायर कर सकता है छः हज़ार से आठ हज़ार एम एल पर मिनट, ये टाइडल वॉल्यूम होता है। फिर होता है inspiratory reserve volume I R V, additional volume of air a person can inspire by a forceful, forcible inspiration. एक खींच कर सांस लेने पर एक आदमी कितनी वॉल्यूम एयर इंस्पायर कर सकता है, तो एवरेज है पच्चीस सौ से तीन हज़ार M L. Expiratory reserve volume क्या होता है? एक additional volume of a person can expire forceful expiration, इसकी वैल्यू है हज़ार से ग्यारह सौ एम एल। रेजिडुअल वॉल्यूम क्या होता है? सांस छोड़ने के बाद जो लंग्स में हवा रह जाती है उसे रेसिडुअल वॉल्यूम बोला जाता है।
इसकी वैल्यू है 1100 से 1200 एम एल। इंस्पायरेटरी कैपेसिटी क्या होती है? टी आर वी प्लस में I R V, ये आपको याद रखना है। Expiratory capacity T V plus में E R V. Functional residual capacity क्या होती है? ई आर वी प्लस में आर वी। वाइटल कैपेसिटी क्या होती है? The maximum volume of air a person can breathe in after a forced expiration. ये ई आर वी होता है, टी वी प्लस में I R we equal होता है वाइटल कैपेसिटी के। टोटल लंग कैपेसिटी क्या होती है? Total volume of air accommodated in the lungs at the end of a forced inspiration. This include RV, ERV, TV and IRV और vital capacity plus residual volume total lungs capacity को कंप्राइज करते हैं। Exchange of gases, gases का O2 का और CO2 का एक्सचेंज कैसे होता है? तो सिंपल डिफ्यूजन के ज़रिए होता है और ये बेस्ड होता है प्रेशर और कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के ज़रिए। यहाँ पर पार्शियल प्रेशर दे रखा है ऑक्सीजन और CO2 का, एटमॉस्फेयर के एयर में है ऑक्सीजन के लिए 159, CO2 के लिए है 0.3। एल्वोलाई के अंदर ये कम हो जाता है, ऑक्सीजन के लिए 104 हो जाता है और CO2 के लिए 40 हो जाता है। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में जो ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर है वो 40 है और CO2 के लिए 45 है। और जो ब्लड होता है ऑक्सीजनेटेड होता है उसके अंदर partial pressure of O two ninety five होता है और सी ओ टू के लिए 40 होता है। टिश्यू के अंदर ये partial pressure of O two forty है और सी ओ टू के लिए 45 है। तो ये टेबल आपको याद रखनी है, ये नीट में पूछी जाती है, यहाँ से नीट के क्वेश्चन बनते हैं तो ध्यान रखिएगा इसका। जो सोल्यूबिलिटी होती है सी ओ टू की वो 20 से 25 गुना होती है ऑक्सीजन से, तो इसलिए ये जो सी ओ टू है वो हायर सोल्यूबिलिटी होती है ऑक्सीजन से, याद रखिएगा। जो डिफ्यूजन मेम्ब्रेन होती है एल्वोलाई के अंदर वो उसमें तीन मेजर लेयर होती हैं, जो thin squamous epithelium of alveoli पहली, दूसरी है एंडोथीलियम ऑफ एल्वोलर कैपिलरी जो ब्लड कैपिलरी होती है एंडोथीलियम उसकी, और तीसरी है जो बेसमेंट सब्सटेंस होते हैं स्क्वेमस एपिथेलियम और एंडोथीलियम के बीच में जो बेसमेंट सब्सटेंस होते हैं वो थर्ड होती है।
फिर आता है transport of gases. Blood is a medium of transport of CO2 and O2। Blood एक मीडियम है जिससे ट्रांसपोर्ट होता है ऑक्सीजन और CO2 का। 97% ऑक्सीजन आरबीसी के थ्रू ट्रांसपोर्ट होती है और 3% प्लाज्मा के थ्रू डिजॉल्व स्टेट में। कार्बन डाइऑक्साइड का जो 20 से 25% CO2 है वो आरबीसी से ट्रांसपोर्ट होती है और सेवेंटी फाइव पर, सेवेंटी परसेंट बाइकार्बोनेट आयन की फॉर्म में, और जो 7% रह गया वो डिजॉल्व फॉर्म में प्लाज्मा के अंदर ट्रांसपोर्ट होता है। ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट में है एक हीमोग्लोबिन होता है, red colour iron containing pigment होता है आरबीसी के अंदर, और ये बाइंड करता है ऑक्सीजन के साथ और फॉर्मेशन करता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन की। और ये ज़्यादा से ज़्यादा 4 मॉलिक्यूल ऑफ O2 से बाइंड कर सकता है हीमोग्लोबिन। तो ये डिपेंड करता है पार्शियल प्रेशर पर ऑक्सीजन के कि ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनेगा या नहीं बनेगा। तो ये पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 पर डिपेंड करता है। तो ये सिग्मोइड कर्व होती है, जब ऑक्सी हीमोग्लोबिन की फॉर्मेशन होती है तो सिग्मोइड कर्व का फॉर्मेशन होता है ग्राफ के अंदर। इसे हम ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व भी बोलते हैं। यहाँ पर कुछ फेवरेबल कंडीशन है ऑक्सी हीमोग्लोबिन के लिए, जैसे कि high partial pressure of O2, low partial pressure of CO2, lesser H positive concentration and lower temperature. ये फैक्टर हैं जो कि फेवरेबल हैं फॉर्मेशन ऑफ ऑक्सी हीमोग्लोबिन के लिए, और अनफेवरेबल हैं, अनफेवरेबल फैक्टर हैं low PO2, high PCO2 and high H positive concentration and higher temperature. इस कंडीशन में ऑक्सीजन का डिसोसिएशन हो जाता है हीमोग्लोबिन से। जो 100 एम एल ब्लड होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड 100 एम एल, वो अराउंड 5 M L of O two tissue, tissue तक ट्रांसपोर्ट करता है। तो ये नीट में पूछा गया है, आप ध्यान दीजिएगा इस पर। Transport of carbon dioxide. CO2 is carried by hemoglobin as carbamino hemoglobin, about 20 to 25% carbamino hemoglobin के जरिए ट्रांसपोर्ट होता है। आरबीसी के अंदर एक एंजाइम होती है कार्बोनिक एनहाइड्रेज, जो कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड को हाइड्रो बायोकार्बोनेट आयन में चेंज कर देती है, और इस तरह वो टिश्यू से एल्वोली तक बाइकार्बोनेट आयन में ट्रांसपोर्ट होता है 70% के लगभग।
जो सौ M L of deoxygenated blood होता है वो डिलीवर करता है चार M L of C O two to alveoli. Transport करता है सौ एम एल ब्लड चार M L C O two को। रेगुलेशन ऑफ रेस्पिरेशन, इसमें तीन सेंटर होते हैं। पहला मेडुला रीजन में होता है, दूसरा सेंटर पोन्स रीजन में होता है और जो तीसरा है वो केमोसेंसिटिव एरिया में। तो इसमें ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप ये तीन सेंटर याद रखिएगा। Disorder of respiratory systems, asthma होता है, इसमें इन्फ्लामेशन ऑफ ब्रोंकाई और ब्रोंकाई होल्स होता है। एम्फेस्मा होगा, इसमें एक क्रोनिक डिसऑर्डर है। एल्वोलर वाल होती है वो डैमेज हो जाती है, जिसके कारण जो रेस्पिरेटरी सरफेस होता है वो डिक्रीज कर जाता है। और इसका मेजर कॉज है वो है सिगरेट स्मोकिंग एम्फेस्मा में। फिर आता है ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर, ये इंडस्ट्रीज़ में होता है जहाँ पर स्टोन ब्रेकिंग का काम होता है या ग्राइंडिंग का काम होता है। तो ज़्यादा समय से काम करने पर वहाँ पर इंडस्ट्री में इन्फ्लामेशन हो जाती है ब्रोंकायोल्स या टिश्यू की, लीडिंग टू फाइब्रोसिस, जो कि फाइब्रस टिश्यू का जो डेड कर देता है, proliferation of fibrous tissue fibrosis and thus causing serious lungs damage, lungs को डैमेज कर जाता है। तो इसलिए जो वर्कर होते हैं इंडस्ट्री में उसे हम प्रोटेक्टिव मास्क देते हैं पहनने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा अपने FESBOOK और व्हाट्सएप ग्रुप में। इस इस चैप्टर का पीडीएफ मैं आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लिंक, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं FESBOOK और INSTAGRAM पर। आप हमें गूगल भी कर सकते हैं हमारे apps NEET NCERT PCB।